हमारे देश में टेनिस में जितना बड़ा नाम सानिया मिर्जा ने कमाया है, उतना बड़ा नाम फीमेल्स में टेनिस फील्ड में किसी ने नहीं कमाया है। यही कारण है कि जब जब टेनिस की बात होती है, सानिया मिर्जा का नाम स्टार प्लेयर्स में आता है। Sania Mirza Indian sports section की वो पर्सनालिटी है जिन्होंने कम उम्र में टेनिस में बड़े-बड़े झंडे गाड़ दिए और कई सारे नेशनल और इंटरनेशनल रिकॉर्ड्स उनके नाम है। लेकिन कहते हैं ना कि सक्सेस और कंट्रोवर्सीज दोनों पैरेलल चलती है। सानिया मिर्जा के साथ भी ऐसा हुआ, एक तरफ रिकॉर्ड्स बन रहे हैं, दूसरी तरफ कंट्रोवर्सीज हो रही है। इनफैक्ट एक कंट्रोवर्सी तो ऐसी हुई थी जब सानिया मिर्जा के लिए कहा गया था कि वो किसी बॉलीवुड के एक्टर के साथ hotel के कमरे में क्वालिटी टाइम स्पेंड करती नजर आई। तो आज के इस episode में हम सानिया मिर्जा की उसी कंट्रोवर्सी के बारे में बात करेंगे। ये टाइम था ईयर 2007 के आसपास का। सानिया मिर्जा स्टार बन चुकी थी और कई सारे ब्रांड्स इंडोर्स भी कर रही थी। वेल, जाहिर सी बात है, जब आप स्टार सेलिब्रिटी बन जाते हो, स्टार एथलीट बन जाते हो, तो आपको बड़ी-बड़ी पार्टीज का न्योता आता है और इन पार्टीज में आपकी मुलाकात कई सारे स्टार्स से भी होती है। ऐसी ही वन ऑफ द पार्टी में सानिया मिर्जा की मुलाकात हुई थी shahid kapoor से। बॉलीवुड एक्टर shahid kapoor उस दौरान अपनी जिंदगी के काफी टफ टाइम से गुजर रहे थे। करीना से उनका ब्रेकअप हुआ ही था और तब shahid kapoor रिलेशनशिप में जाने के लिए तैयार थे। इधर बात करें सानिया मिर्जा की, तो जिस तरह का उनका लेवल था उस तरह से उनके लिए भी यही वाजिब था कि वो किसी सेलिब्रिटी को डेट करें। और तब shahid kapoor और सानिया मिर्जा में अचानक से गहरी दोस्ती हो गई। एक पार्टी के बाद पार्टीज इनकी मुलाकातें बढ़ने लगी। इसी दौरान ईयर 2007 दिसंबर में ये खबर आई कि बेंगलोर के एक hotel में shahid kapoor और सानिया ने क्वालिटी टाइम स्पेंड किया सानिया मिर्जा के room में, और ये बात उस hotel के Waiter ने ही कंफर्म की। हुआ यूं था कि shahid kapoor बैंगलोर में एक 5 स्टार hotel में किसी इवेंट में परफॉर्म करने पहुंचे थे। इस इवेंट में अपनी परफॉर्मेंस खत्म करने के तुरंत बाद shahid kapoor बैंगलोर के दूसरे 5 स्टार hotel में गए। ये hotel था विंडसर sheraton. इसी hotel में सानिया मिर्जा और shahid kapoor ने एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड किया। दोनों ने डिनर किया और जो Waiter उन्हें डिनर सर्व कर रहा था उसने इन्हें देखकर कहा कि ये दोनों वैसे ही लग रहे थे जैसे कोई कपल बिहेव करता है। shahid kapoor और सानिया के इस बैंगलोर की hotel वाले किस्से से पहले इन दोनों की खबरें कई आ रही थी। इनफैक्ट ये भी कहा जा रहा था कि shahid kapoor की फिल्मों के सेट पर शूटिंग के दौरान सानिया मिर्जा उनकी वैन पर मौजूद रहती है और अगला सीन क्या शूट करना है उसका पूरा नैरेटिव भी सानिया मिर्जा ही शाहिद की जगह सुना करती थी। सानिया और shahid kapoor एक दूसरे के साथ इतने कंफर्टेबल हो गए थे कि shahid kapoor ने डायरेक्टर विशाल भारद्वाज, जिनकी फिल्म कमीने में वो उस टाइम काम कर रहे थे, उनसे रिक्वेस्ट किया कि वो इस फिल्म की शूटिंग का सेट जो है वो हैदराबाद में रखे ताकि शाहिद सानिया के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सके। और ऐसा हुआ भी, हैदराबाद में फिल्म की शूटिंग रखी गई और सानिया हर रोज़ फिल्म के सेट पर आया करती थी, शाहिद के साथ टाइम स्पेंड किया करती थी। और इस बेंगलोर के hotel वाले किस्से ने तो इन दोनों के affair और रिलेशनशिप को कंफर्म कर ही दिया। हालांकि दोनों ही सेलिब्रिटीज ने कभी भी अपने रिश्ते को लेकर खुलकर मीडिया में बात नहीं की और इसके कुछ ही समय बाद तो दोनों के ब्रेकअप की खबरें भी आ गई। इसके पीछे कारण ये था कि shahid kapoor एक प्रोटेक्टिव बॉयफ्रेंड थे, sania mirza को स्पेस चाहिए थी जो स्पेस उन्हें मिल नहीं रही थी। साथ ही तब सानिया एक और साउथ इंडस्ट्री के एक्टर को भी देख रही थी और तब सानिया का नाम उसके साथ भी जुड़ रहा था। नवदीप पालापोलू उस एक्टर का नाम है जो कि साउथ का सुपरस्टार है और उसके साथ सानिया के affair की खबरें आने लगी और तब shahid kapoor ने sania mirza से दूरी मेंटेन करनी शुरू कर दी। हालांकि इसके बाद तो sania mirza की लाइफ में और भी कंट्रोवर्सी हुई। उन्होंने पहले अपने बचपन के दोस्त से सगाई की, शादी के कुछ ही दिनों पहले इस सगाई को तोड़कर उन्होंने पाकिस्तानी क्रिकेटर shoaib malik के साथ फाइनली शादी कर ली और फिर दुबई सेटल हो गई। तो यह है कहानी बेंगलोर की उस hotel की जब सानिया और शाहिद ने क्वालिटी टाइम स्पेंड किया था।